हेलो स्टुडेंट्स जो आपके 11 कि स्लेबस में एक यूएनिट है आपकी डाटाबेस मालेजमेंट सिस्टेम है इसको मैं स्टार्ट कर रहे हूँ आपने क्लास 10 में भी एसकोल के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा होगा डाटाबेस क्या होता है इसकोल की फॉर कमांड्स पढ़िए और उसी चीज़ को आपको काफे सारी कमांड्स भी पढ़ने डिटेल में थोड़ा पढ़ना है क्लास 11 नो तो स्टार्ट करते हैं फस्ट होता क्या है डाटाबेस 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 की फॉलिके सफी करते हैं कोई याइस हैающenne क्या पाँlic आपको शेहивी होटा व्यास जो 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 को में डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम बोलूगी कि नेक्स्ट है आपका परपस क्या है डाटाबेस का सफेर इस टू अलाओ दे यूजर तू क्रियेट अब मेरा सॉफ्ट्वेर जो होगा डाटाबेस management system whatever software कोई भी software अगर मैं यूज करूं नीचे यह देखो यह सारे software आपके बताया हुआ हैं इनमें से कोई भी software आप यूज कर सकते हो तो वो software क्या अलाओ करेगा user को कि मैं कोई भी database को create कर सकती हूँ modify कर सकती हूँ change कर सकती हूँ administration of database data का administration मना सकती हूँ कि कौन इसको access कर पाएगा कौन नहीं कर पाएगा इस तरीके से main server अब examples दिया मैं देखो कौन कौन से database में use कर सकती हूँ database management system जो मेरा एक ms access या आपने previous classes में पढ़ा होगा mysql जो आपको इस वार पढ़ना है एक होता है postgre SQL होता है SQLite होता है Microsoft SQL Server होता है Oracle SAP और आजकल जो सबसे trend में है वो Oracle and SAP है D-base होता है Fox Pro होता है एक्सेक्टरा बहुत सारे database होते हैं जो आप use करते हो data को manage हरने के लिए अब benefits क्या है database को use करने का क्या benefits है first क्या benefit redundancy can be controlled जो data का duplication होगा कि मतलब मैं एक ही data मेरा दो इंसर्ट हो जाए तो उस तीस को रिमोब करता है यह मेरा database management का क्या benefit inconsistent can be avoided जो data inconsistent होगा उसको मैं avoid कर दूँगी data can be shared अगर मैं database management system use करती हूँ तो मैं data को share कर सकती हूँ for example मैंने एक data बनाया पूरे स्कूल का data बनाया second उसमें से अगर मुझे particular class का data चाहिए होगा तो वह उसको मैं share कर पाऊंगी fourth क्या है security restrictions can be applied अब database जो है आपका वहर कोई access नहीं कर पाई इसलिए security restrictions भी लगाए जाते हैं कि आप इसको data आप किसी को data allow करना चाहते हो से access करने के लिए नहीं करना चाहते हैं तो यह सारे क्या है आपके benefits है database management system के next आपको अपने syllabus में relational data model ही पढ़ना है relational data model के लब बहुत सारे data model भी होते हैं हर आएकर data model भी होता है वह सारे नहीं है आपके syllabus में खाली relational data model है देख लेते होता क्या है relational data model is a database model एक database model है based on first order predicate was formulated and proposed by यह हमें किसने दिया था एडगर एफ कॉड ने 1969 में मुझे हमें relational database model दिया था formulate हुआ था next in the relational database model database is represented as a collection of related table अब relational database में मेरा क्या होगा वो represent करता है क्या collection of related tables इसके अंदर किस चिसका collection होता है related tables का collection होता है मेरा each table is termed as a relation हर एक table को मैं क्या बोलूंगी relation and has its unique name in the nomic agrees relational data model और उसका किया होगा एक unique name रखूंगी उसका मेरे relational data प्ड़ल के अंदर tables क्या होते हैं सबको पता है tables क्या होते हैं row resistance मैं अगर कोई चीज मैं बना दूख तो मेरा क्या बन जाता है वो मेरा table फॉर्म होता है अब table के अंदर कुछ rows होते हैं कुछ columns होते हैं, row क्या होगा? horizontal subset, जो मेरी row होती है वो कैसी होती है? इस तरहे के से horizontally, तो मेरा horizontal subset होता है, और मेरा column कैसा होगा? column मेरा कैसा होता है? ऐसा होता है, vertical subsets होते हैं, ठीक है? row horizontal subset of a table represent a tuple अब मैं horizontal subset भी बोल सकती हूँ, tuple भी बोल सकती हूँ, record भी बोल सकती हूँ row के इतने सारे names है मैं किसी से भी represent कर सकती हूँ ऐसा नहीं है कि आपने एक name याद कर लिया, तो आपका काम चल गया, ऐसा नहीं है question में कुछ भी लिखा हुआ आ सकता है, तो आपको सभी name पता होने चाहिए, while column, vertical subset, column को मैं vertical subset बोल सकती हूँ, जो की table को represent करता है as a attribute तो कैसे तरीके से represent करता है attribute, तो column नहीं बोलती है इसके अंदर attribute बोलती हूँ कुछ terms है, आपकी database के अंदर, first relation in database, a relation means table, database के अंदर मेरा relation का क्या मतलब है कि वो मेरी table है, in which जिसके अंदर, data is organized in the form of, अब मेरा database क्या है, relation है और relation का क्या मतलब हो था, table अब table के अंदर क्या होती है, row and column, तो मैं क्या से करूंगी organize, row and columns में करूंगी organize data को, therefore in database, relations are equivalent to tables, तो database में मेरा जो relation है, वो किसके equivalent है, tables को, तो कई बार मैं relation भी बोल देती हूँ, कई बर मैं table भी बोल देती हूँ, यहाँ देखो हैं मैंने, table ना लिख के मैंने क्या लिख दिया, relation लिख देती हूँ मैं table लिख दू, relation लिख दू, एक ही बात अब example के तोर पे मेरे पास एक table दी हुई है, जिसमें अंदर मेरा क्या है, admission number है, column, second column क्या है, name, third column क्या है, class, fourth column क्या है, section, fifth column क्या है, average, तो मेरे पास क्या है, five columns दिये हूँ है, मेरे पास, और इसके अंदर मैं बात करूँ, तो रोज, तो रोज कौन-कौन सी है, एक रोज मेरे है, 101, 19, 12, A, 85, यह मेरी first row है, तो ऐसे मेरे कितनी रोज हो गई, एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, means, six row, and five columns अब second term क्या होती है, इसके अंदर database में, domain refers to all possible unique values of a particular column, मेरा domain क्या होगा, जिसके अंदर मेरी सारी possible unique values हो, किसी भी particular column के लिए, वो मेरा domain कहलाएगा, for example, example देख लो, the domain of gender column, अगर मेरा कोई gender column है, तो उसके domain के अंदर जो मेरी set of possibility values होगी, possible values होगी, gender मेरा क्या होगा, या तो male होगा, या female होगा, इसके लावा कोई और gender तो होई नहीं सकता, second example क्या बताया हुआ है आपको, the domain of marital status has a set of four possible values, जो मेरा, अगर मैं marital status की बात करूँ, तो उसके अंदर मेरे क्या होगे, possible values कितनी होगी, कि कोई married हो सकता है, कोई unmarried हो सकता है, कोई video हो सकता है, इसके अंदर मेरे क्या है, इस domain के अंदर मेरे four possible values है, तो domain क्या होता है, जिसके अंदर possible unique values हो, किसी भी particular column को लेकर, आपको इस examples कित्रू समझ आया होगा, next है, therefore a domain is set of acceptable values of a particular column, तो मेरा domain क्या होगा, एक set होगा acceptable values का, जिसको मैं accept कर पाऊंगी, किसी भी particular column के लिए, which is based on various properties and data types, जो कि किस पे based होगा, various properties पे based होगा, और data types पे based होगा, आपको next आगे class में, जो chapter में पढ़ाऊंगी, उसके अंदर मैं आपको बताऊंगी, किस तरीके से domain set out किया जाता है, next आपकी term है, जिसको मैं क्या बोलूँगी, tuple, the tuple is known as record, tuple का नाम एक और कहा है record, which gives particular information, which gives particular information of a relation, वो एक particular information देगा, किसी भी relation किया, तो में relation वोल लिए, example देखते हैं, for example, in customer table, one gives, one row gives information about one customer, अब customer table के अंतर, जो मेरी एक रोह होगी, वो information देगी एक customer की, student table में जो मेरी एक रोह होगी, वो मेरी information देगी, एक student की, next आपकी term है की, अब की क्या होती है, a column और a combination of column, मेरे पास एक column हो, या columns का combination हो, means बहुत सरे columns हो, which can be used, जिसको मैं यूज करूँ, किसलिए, to identify one or more rows, से मैं क्या कर पाहूँ, एक या एक से जादा row को, means row भी बहुत सकती हूँ, टपल भी बहुत सकती हूँ, इसको identify कर पाहूँ, टेबल के अंदर, इसलिए मैं क्या यूज करती हूँ, की यूज करती हूँ, जिसको मैं की बोलूँ, और a combination of columns, एक column हो सकता है, या combination of columns भी हो सकते हैं, which can be used, जिसको मैं यूज करूँ, to identify करने के लिए, एक या एक से जादा रोज को टेबल के अंदर, तो मैं उसको क्या बोलूँगी, key of a table, वो उस table की क्या है, key है, अब आपको main types of keys, बहुत सारे types है, four types basically है, इसके अंदर keys की वो आपको देखनी है, first क्या है primary key, a column, or set of column, मेरे पास एक column हो सकता है, या set of columns हो सकते हैं, that uniquely identify a row, जो मेरा क्या करे, uniquely identify करे, row को table के अंदर, उसको मैं क्या बोलूँगी, primary की बोलूँगी, next है candidate key, candidate keys are set of fields, column with unique values in the relation, that are eligible to act as a primary key, किसी भी table के अंतर, मेरी candidate key वो की होगी, जिसको मैं कभी भी primary key बना सकूँ, वो मेरी क्या करेगी, eligible to act, वो act करेगी मेरी primary key के जैसी, मगर वो primary key नहीं होगी, वो candidate key होगी, candidate key क्या होगी, जिसको मैं जब मर्जी primary key बना सकूँ, next है आपकी alternate key, out of the candidate key, after selecting a key as primary key, the remaining key, जो मेरी remaining key बच जाएगी, primary key को select करने के बाद, और जो मैं act करूंगी as a primary key, candidate key उसको भी हटाने के बाद, जो मेरी सारे keys बच जाती हैं, उन्हें मैं alternate key बोलूंगी, last है foreign key, foreign key is a column, और a combination of column, foreign key क्या है मेरी column हो सकती है, a combination of columns भी हो सकती है, that is used to establish a link between two tables, अगर मुझे किसी भी दो table के बीच में एक link establish करना होगा, तो मैं foreign key का use करूंगी, सारी keys मैं explain करूंगी, with examples बाद में, next आपकी term is degree, degree क्या होती है, the degree is the number of attributes, कितने number of columns हैं या attributes बोलूं table के अंदर, वो मेरी degree कहलाएगी, cardinality क्या होती है, cardinality is the number of rows, कितनी rows है मेरी table में, means कितने tuples हैं मेरे table में, वो cardinality कहलाएगी, अब example देखिए, table लिस्म के बनी होई है, इस table का name क्या है मेरा, student, admission number, name, class, section, average, यह मेरे columns हैं, ठीक है, fields, attributes, columns, अब मेरे इसके अंदर fields में, attributes और columns क्या हैं, यह देखो यह सारे हैं, मैंने अभी पढ़के बता दिये, अब tuples क्या है, rows और records क्या है, जो पहला है वो क्या है, row यह है, जैसे उपर देख लो इसके अंदर, यह मेरा क्या है, first row है, और यह सारे क्या थे, यह सारे आपके columns थे, ठीक हैं, next देख लेते हैं, domain, possible values of sections are, तो मेरे domain क्या होगा, इसके अंदर possible values कौन सी होंगी sections की, A, B, C, D, इससे जादा तो नहीं हो सकती, degree क्या होती है, degree होती है, number of columns, तो मेरे कितने number of columns हैं यहांपर, कितने columns हैं मेरे पास, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच column है, चीक है, तो मैं क्या लिखूंगी, five columns, और cardinalty कितनी है, number of rows कितने हैं, तो count कर लो, कितने हैं, one, one, two, three, four, five, six, कितने हैं मेरे पास, six हैं, तो मेरे पास cardinalty क्या होगी, six होगी, number of rows, अब इसके अंदर मैं candidate की किसको बनाऊंगी, in the above table, admission number and name has unique values, अब इस पूरे table में मुझे, सरिफ admission number और name में unique values मिल रही है, बाकि class repeat हो रही है, section repeat हो रहा है, हो सकता है, average भी repeat हो रहा हो, तो therefore admission number and name are candidate की, तो मेरे candidate की हो क्या होगी, admission number और name, अब मैं primary की किसे बनाऊंगी, out of the admission number and name, admission number is the primary की, admission number और name मैं से, मैं किसको primary की बनाऊंगी, admission number को, इस table के अंदर, मेरा जो name है वो uniquely है, क्योंकि मेरा table के अंदर की एक चोड़ा database मैंने बनाया, small database है, तो इसके अंदर मेरा name क्या है, वो uniquely हो रहा है, तो इसलिए मैं primary की उसी को बनाती हूँ, जो मेरा uniquely identify करें, किसी भी रोको, तो इसके अंदर मेरा क्या होगा, इसके अंदर मैं admission number को primary की बनाऊंगी, तो मेरी candidate की कौन सी थी, admission number थी और name थी, तो जिसमेंसे मैंने क्या कर दिया, admission number किसको बना दिया, प्राइमरी की बना दिया, admission number, फिर मेरा candidate की क्या होगा, कि name, कि admission number के अलावा, जो की मेरी primary की बन सकती है, वो मेरी क्या है, name, तो name और मेरा admission number क्या होंगी है, मेरे candidate की की तरह act करेंगे, last है alternate की, जो बच गई वो सारी क्या होंगी, alternate की, इंदा candidate की, admission number is the primary की, and name is the alternate की, फिर मेरा एक alternate की तरह मेरे पास option क्या बच गया, name, तो वो मेरा क्या होगा, alternate की, अब हम पढ़ते हैं, structured query language, यह तो आपने पढ़ा अभी database क्या होता है, अब किसी एक programming language के through, हम database को कैसे manage करते हैं, वो परना है, structured query language, structured query language is a standard language used for accessing database, जो मैं structured query language है, वो एक standard language है, जिसको मैं use करती हूँ, database को access करने के लिए, this is a special purpose programming language, यह क्या है, special purpose programming language है, जिसका purpose क्या है, use to create a table, इससे मैं table create कर सकती हूँ, data को manage कर सकती हूँ, data को manipulate कर सकती हूँ, means कोई भी change कर सकते हूँ, data के अंदर, SQL provides statements for a variety of tasks including, SQL हमें बहुत सारे variety of tasks provide करता है, वो कौन-कौन से हैं, पहला है, query data, data को मैं क्या कर सकती हूँ, query कर सकती हूँ, कोई भी query बना सकती हूँ, second, insert कर सकती हूँ, कुछ भी update कर सकती हूँ, delete कर सकती हूँ, rows in a table, table, मैं किसी भी रोको मैं insert, update, delete कर सकती हूँ, third point क्या है, creating, replacing, altering and dropping objects, मैं किसी भी object को create कर सकती हूँ, replace कर सकती हूँ, alter कर सकती हूँ, drop कर सकती हूँ, table के अंदर, drop means की उसको remove कर सकती हूँ, fourth point क्या है, controlling access to the database and its object, मैं database को control कर सकती हूँ, और objects को, मैं controlling access to the database, मैं database को access कर सकती हूँ, control भी कर सकती हूँ, और उसके objects को भी पूरा-पूरा database भी और जो tables पे मेरे objects यूज हो रहे हैं उनको भी फिफ्ट पॉइंट के है गरेंटिंग database consistency and integrity SQL unifies all of the preceding tasks in one consistent language जो मेरा database consistency है और integrity है इसको जो ये use करता है उससे मैं जितना भी preceding task है उन सब को एक consistent language में use कर पाती हूँ next है आपके SQL commands को मैं classify करती हूँ इसके two categories में पहला है आपका data definition language second है आपका data manipulation language और एक और भी होता है वो इसके अंदर इस notes में नहीं है वो आपका होता है transaction control भी होता है वो इस notes में नहीं है अगर आपको पढ़ना होगा तो मैं आपको बता दूँगी आप उचे comment section में लिटके बता दो first data definition language data definition language is a standard for commands that defines the different structure in a database जो मेरी data definition language होती है वो standard commands होती है उसके जोटके define करती है different structure को कि different different structure क्या हो सकता है database के different structure में means देखो कुछ बताए होए है ddl statement जैसे कि create करना किसी भी table को alter करना किसी भी table को या फिर हटा देना किसी भी ड्रॉप करते हैं यह सारी जो मेरी statements है वो मेरी data definition language में आती है क्रिए database से मैं क्या करूंगी किसी भी new database को create करूंगी क्रिए table से क्या करूंगी कोई नया table क्रिए करूंगी तेबल क्रिए ना दोनों में difference है और टेबल से क्या करूंगी किसी भी table को modify मतलब को चेंज कर पाऊंगी drop table नेक्स्ट है आपकी data manipulation language data manipulation language are used to access and manipulate data in existing table अब मेरी existing table है जिसके अंदर मैं चाहती हूं कि मैं उसके अंदर कोई change लाऊं तो वो है कि से तूट को ले सकती हूं data doata manipulation language कर थो मैं उसके अंदर changes ला सकती हूँ common dml statements कौन कौनसी है अपकी select है update है डिलीट है insert है यह सारी dml statement है आपकी select क्या करोगे extract data from a table कोई table है उसे मुझे कोई चीज select करनी है तो मैं उसे क्या हूंगे extract करोंगे निकाल लोगी update से क्या करोंगी किसी भी टेबल के database को update कर सकती हूँ, delete से क्या करूंगी, किसी भी table के database को delete कर सकती हूँ और insert into से क्या करूंगी, किसी भी data, किसी भी table में कोई भी new data insert कर सकती हूँ मुझे मालनों कि मुझे कोई new row insert करनी है किसी भी table में, तो मैं insert into के थू कर सकती हूँ अब टेबल कैसे क्रियेट करना है SQL के अंदर वो देख लीजिए वी केन क्रियेट आ टेबल अगर मुझे टेबल क्रियेट करना है तो मैं क्रियेट टेबल स्टेटमेंट का यूज करूँगी इसके तूई तो सबसे पहले मैंने क्या लिखा क्रियेट टेबल स्टॉडेंट उसके बाद मैं क्या करूँगी ब्रस निके डाटा टाइब यह जो आप देख रहे हो तो इंटीजर, var, car, card, decimal, यह सब मेरे क्या है यह सब मेरे data types है SQL के अंदर क्या है? तो इसके अंदर मैंने क्या किया? मैंने लिया एक roll number लिया है मैंने column लिया roll number का जिसको मैंने integer बना है इसका data type क्या? इंटीजर नेक्स्ट मेरे पास क्या है नेम मेरा कैसे वैरक है अब इसके अंदर मेरा कैर भी होता है डाटा टाइप और एक होता है वैर कैर भी होता है तो कैर के अंदर अगर मैं दूँ इसके अंदर 4 लिखो स्टोरिज के लिए वैल्यू दू और वैर कैर के अंदर मैं दू 20 तो अगर मैंने कैर के अंदर 4 वैल्यू दी है तो यह मेरी 4 की 4 क्या कर लेगा यूटिलाइस कर लेगा जबकि वैर कैर के अंदर कर मैंने 20 दी है तो ज उसके बाद कभी मुझे database को change करना पड़ जाया नेम मुझे change करना पड़ जाया तो मैं where कर रही उस करूंगी तो क्या होगा मेरे लिए benefit रहेगा जेंडर जेंडर भी क्या है या तो मैं M लिखूंगी या मैं F लिखूंगी ठीक है तो मुझे क्या चाहिए एक ही करेक्टर है मुझे वन बाइट चाहिए storage के लिए तो मैं क्या करूंगी वन डाल दूंगी नेक्स्ट है marks marks आपके जरूरी नहीं है कि इंटीजर में ही आए points में भी आ सकते है 95.5 भी हो सकता है इस तरीके से तो मैं क्या लेती हूं इसका data type decimal अब मैंने इसको लिख रखा है 4,1 तो मेरे यह जो कॉमा के बादबारी value यह decimal एक decimal value मैं इसके इंदर ले सकती हूं और आग next changing structure of a table अगर आपको table का structure change करना हो तो आप alter table statement का use करोगी we can also change its structure that is add remove or change its column इसके अंदर add remove कर सकते हूं और किसी भी column को change कर सकते हूं को alter table statement का use करके जैसे कि देखो example में बताया हुआ है तो मैं क्या use करूंगी alter table student मैंने statement यूज करी फिर मैंने क्या गेंस के अंदर मैं क्या कर रही हूं तो इसके अंदर मैंने data type क्या यूज के वैर का है 20 second मेरा क्या है second example क्या है मैंने modify करना है game integer को third example क्या है मैंने drop कर दिया क अगर आपको कोई भी टेबल डिलीट करना हो तो आप कौन सा statement यूज करोगे drop table जैसे drop table मेरे पास table कौन सी है student तो मैं क्या command दूंगी drop table फिर में student लिखूंगी तो मेरी table क्या हो जाएगी delete हो जाएगी viewing structure of a table table का structure देखना है कैसा बना है तो क्या लिखूंगी describe table name यह क्या है आपका syntax है जैसे describe की जगह में dsc भी लिख सकती है और table name भी लिख सकती है तो यह क्या है syntax यह syntax एग्जामपल के तोर पर लिखू तो मैं क्या लिखूंगी d e s c और मैं कोल भी table का name देदू employee देदू ठीक है तो मैं क्या कर रहे हूं employee table का description चाहते हूं कि दिखता किस तरीके से तो यह syntax है और यह example है इंसर्टिंग रोग अगर मुझे किसी भी रोग को insert करना हो तो मैं कैसे insert करूंगी पहले लिखूंगी insert into statement का use करूंगी ठीक है अब example देखो insert into लिखा मुझे अब किस table में insert करना student तो मैं उस table का name लिखूंग गया तो मुझे कौन-कौन सी values जान नहीं है तो यह syntax का ही पार्ट है तो मैं values भी लिखूंगी तो values के साथ अब मुझे कौन-कौन सी values देनी है तो मैंने क्या value दी 13 फिर उसके बार यह अब प्रदेट करना है स्टूडेंट टेबल को और उसके बाद मैं value सेट करूंगे कि मुझे अब देट करना है स्टूडेंट को और उसके बाद मैं value सेट करोंगे कि मुझे क्या भैल आएंट करना है धेट करने है करन से नाइन टी फॉर तो अपडेट करूँ की मैं स्टूडेंट मार्क्स ठीक है किसके इसके अंदर को मैं कंडीशन भी लगा Papal अगर मुझे कोई कंडिशन लगानी है तो मैं वेर के थू लगाती हूं तो मुझे किसके 94 माक्स अपडेट करने मौनिका के करने हैं तो मैं क्या करूंगी अपडेट स्टूडें टेबल लिखोंगी सेट तो यह जैसे अधर इंसर्ट इंटू में वैल्यू लिखते थे तो यह भी एक सिटेक्स का पार्ट है आपको लिखना पड़ेगा तो मैं कौन सी अफडेट करना चाहते हूं वैल्यू तो उसको सेट करूंगी तो कोई डिफ्वेंस है अगर कोई भी डिलीट करनी हो तो मैं डिलीट का यूज करती हूं अगर मुझे कोई टेबल डिलीट करनी है तो मैं ड्रॉप का यूज करती हूं डिलीट स्टेटमेंट इस यूज टू डिलीट रो एक्जामपल मुझ डिलीट फ्रॉम ठीक है तो आज के लिए इतना ही एक बार इसको आप अच्छे से पढ़िए अगर कोई प्रॉब्लम होता है मुझे कमें सेक्ष्य में लिखके बता सकते हो तो वह मैं आपका डाउट क्लियर कर दूँगी और नेक्स टाइम जो है मैं आपको xquill कमांड्स बताऊंगी कि select statement कैसे यूज़ करते हैं syntax क्या है सारे कमांड्स में आपको अच्छे से पढ़ाऊंगी aggregate कमांड्स भी हैं बहुत सारे कमांड्स हैं उस कमांड को अच्छे से पढ़ाऊंगी तो आज के लिए बस इतना ही thank you very much